दिल्ली में चाय वाले तो बहुत हैं पर चाय बनाने के साथ-साथ किताबें लिखने का शौक शायद ही आपने कहीं सुना होगा जी हाँ हम बात कर रहे हैं महराश्र से दिल्ली आई टी सेलर कम ओथर लक्षमिन राउजी से जो ना सिर्फ लोगों को अपनी चाय से खुश करते हैं बलकि अपनी लिखी हुई 25 किताबों से इज़त भी कमा रहे हैं पैशन एक ऐसी चीज है जो आपको कभी भी हिम्मत नहीं हाइने देता और उसी पैशन को अपना लक्ष बनाया है लक्षमिन राउजी ने नमस्कार सुता हो मेरा नाम लक्षपन राउज है प्रापरली में महाराश का रहने वाला हूँ और बाई जुले उनीस सो बावन का मेरा जनम है मैं अपने गाव में गुल्षेंदा जी के पुस्ते के पढ़ता था हिंदी में जबकि मेरी मात्रवाशा मराथी है और मैं महाराश में अमरावधी जीले में छोटा सा गाव तरे गाव देशासर वहां मेरा जनम गवा और आठवी कक्षा तक मैंने वही पढ़ाई की और वह मेरा उद्देश लेखक बनने का था जब मैं अपने गाव में तब ही मेरे गाव का एक लड़का था रामदास वह पानी में डुपकर मर गया ता उस पर मैंने पहला उपन्याज दिखा और एक उपन्याज और लिखा नहीं दूने के नहीं कानि दो किताबे लेकर में प्रका करना आरंब किया पहले पुस्तक जब प्रकाशित होई ती तो उनी दिनों आने की उनी सो इक्या से में टाइम सब इंडिया में मेरा परीचे छपा और वहां से मुझे एक जानकारी मिली लोगों को पैशान मिली और एक पानवाला कितावे लिखता है उस ताम में पानवीडी स मजदूरी करना पड़ा जाबो पवरतन साफ करना पड़ा लेकिन मैंने अपने संगर्च के सामने हारने मानी यहां मैं पिछले 44 साल से मैं बैटा हूँ और मेरी ये पुस्तक है जो प्रिपकाड अमेजान और यहां पर भी बिखती है अद तक मेरे पुस्तकों की तीस हजार प्रतिया बिख चुकी है और लोग मुझे पुस्ते है कि ते भाटी जोर कॉलिफिकेशन तो मैंने साहिती सा यहां आख शुकी जोर में बारो की बार्वी पास की 50 साल की में चुछ Corn book了 ओर ट्रॉं मौन्सी प्रेम चैन्द को जो है और एसे कही लेखो definitive 건지 पहलो है और वहां से मुझे बिखााय चला हम मुझे पताचला की साहित्य क्या होता ए और शाहित्य के को पढ़ कर ये सोचा कि मैं कुछ भी नहीं हूं और मैंने पढ़ना चाहिए अध्यान भी करना चाहिए एजुकेशन भी वड़ाना चाहिए तो यह जितने भी मेरी पुस्तक है आपको दिख रही है कि यह एर्देसे रेनु है कि एक संगर्ष करने वाली लड़की किस तरह है वो पन्यास है कि जैसे अम्वानी जैसा एक उद्योग पती है अगर छोटी सी भूल अगर कर दे या छोटी सी बीमारी से हताद हो जाए तो अपनी जिवन जिन्दगी परवाद कर सकता है वो ही को पन्यास है मैं बच्चों को ये कहना चाहता हूँ कि आप पहले जमीन पर रहने का प्रयास करें आप उची उचे सपने मत देखिए और जिस काम को आप करना चाहते है उसकी आप पूरी तर से स्टेडी करें आप फेल हो गए इसका मतलब आप असफल नहीं है आपको निराज होनी के प्रयास करिए फिर उसका अनुबव लीजे और आप आगे बढ़ोगे क्यूंकि आप डिप्रेशन में इसले आ रहे हो कि आपने वो सोचा ही नहीं आप ने परिनाम देखा कि बहुत अच्छा परिनाम हो लो मिलना चाहिए आपने नकारात्मक सोच नहीं बनाए जैसे मुझ लेकिन मैं परिनाम करता हूँ उस व्यक्ति को जिनकी वज़े से आज मेरी इतनी पुस्ते के प्रकाशी तो चुकी है और यह बिक्री है तो अगर में उस सोचता है निराश हो यह यह हूँ तो शायद मैं यह नहीं कर पाता हूँ निराशा हमेशा सामने होती है और परिनाम अनुभव पीछे रह जाते है वह हमें लेना बहुत जरूरी है और उसको लेकर हमने आजे बढ़ना चाहिए असंभव ऐसा कुछ नहीं आप अपने लक्षे के तरफ देखिए और आगे बढ़िए आप अपने सफलता को हसिल कर लोगे